गुद मॉर्णिंग अल उफ यू, स्टांडर्ड थर्ड सब्जेक्ट हिंदी, पार्ठ नम्मर सेवेन, सदा मित्र की मदद करो, उसके शब्दार्थम पहले देखेंगे, होश्या यानि अकल्मर, बुद्धीमा, तबादला यानि बदली, एक स्थान से दूसरे स्थान, वार्षिक यानि प्रतिवर्ष होने वाला, उम्मीद यानि आशा, बरोसा, निश्य यानि तै करना, हैरान यानि चकित, परिणाम यानि नतीजा, गोशित यानि गोशना होना, तो यहाँ पर जो मैंने शब्दार्थ समझाए, उसको आपको नॉट्बुक में फाइव टाइम लिख देना है, तो क्या करोगे आप अपनी नॉट्बुक में फाइव टाइम लिख देना है, चलो हमने शब्दार्थ तो देख लिए, तो हम क्या देखेंगे आप पुरा पार्ट, सदा मित्र की मदर करो, मोहन बहुत होश्यार और अमीर गर का लड़का था, वो शहर के अच्छे स्कुल में पढ़ता, था, तो वो का पर पढ़ता था तो शहर के अच्छे स्कुल में पढ़ता था उसे अपनी अमीरी पर बहुत गमंड था तो उसको किस पर गमंड था अपनी अमीरी पर इसलिए वो किसी से भी अपनी चीजे बाटना पसंद नहीं करता था बातना यानि दुसरे को देना अपनी चीजे तो वो अपनी चीजे किसी को बातना पसंद नहीं करता था एक दिन अध्यापिका यानि शिक्षी का एक दिन अध्यापिका एक नए छात्र यानि विद्यार्थी सुनिल को लेकर कक्षा में आई कक्षा यानि स्टांडर तो एक दिन अध्यापिका क्या लेकर आए नए छात्रक सुनिल को कक्षा में लेकर आएं सुनिल के पिता का तबादला तबादला यानि एक स्थान से दूसरे स्थान पर बदली होना तो सुनिल के पिता का तबादला इस शहर में हुआ था अध्यापिका मोहन से उसकी मदद करने के लिए कहकर कक्षा से चले गए तो अध्यापिका ने सभी छात्रों को क्या कहा कि वो वे मोहन की मदद करें और अध्यापिका कक्षा से चले गए मोहन ने सुनिल को कक्षा में हुआ कारिय बताने से मना कर दिया तो मोहन ने क्या किया सुनिल को कक्षा में हुआ कारिय यानि काम जो अध्यापिका पढ़ाती है उसकी बात किये तो बताने से मना कर दिया सुनिल ने अध्यापिका से मोहन की शिकायत नहीं की उसने जल्दी ही अपने अच्छे व्यवार से कक्षा के सबी छातरों को अपना मित्र बना लिया कक्षा के सबी छातर सुनिल की मदद करने लगे तो कक्षा के दूसरे छातरों क्या करने लगे सुनिल की मदद कोई भी छातर मोहन से ज्यादा बात करना पसंद नहीं करता था तो छातरों ने क्या किया मोहन से बात करना ही बन कर दिया वार्षिक परिक्षा नजदी थी सबी बच्चे परिक्षा की तयारी में लगे हुए थे सबी बच्चे किस में लगे हुए थे तो परिक्षा की तयारी में लगे हुए थे सबी को उम्मीद थी कि हमेशा की तरह मोहन ही कक्षा में प्रथम आएगा क्योंकि मोहन हर बार अपनी कक्षा में प्रथम आता था इसलिए लेकिन यह क्या मगर इस बार तो क्या हुआ परिक्षा से कुछ दिन पहले ही मोहन बिमार पड़ गया तो मोहन को बुखार आ गया था उसे तेज बुखार हुआ और डॉक्टर ने उसे आराम करने के लिए कर दिया मोहन ने कक्षा के सबी चात्रों से मदद मांगी तो मोहन ने क्या किया सबी कक्षा के चात्रों से मदद मागी ताकि वो घर बैठकर ही परिक्षा की तयारी कर सके तो वो क्या कर सके घर बैठकर ही परिक्षा की तयारी कर सके परन्तो उसके वियवार से नाराज चात्र क्योंकि मोहन का वियवार पहले अच्छा नहीं था इसलिए सबी चात्रों ने मोहन से व्याबार परंट उसके व्याबार से नाराज चात्र मोहन का व्याबार अच्छा नहीं था तो सबी चात्र उससे क्या थे नाराज उसके घर जाने को तैयारी नहीं हुए तो सभी चात्रों उसके घर जानने से मना कर रहे थे वैसे भी अपनी अपनी पढाई में लगे हुए थे तो वो क्या कर रहे थे? अपनी अपनी पढाई में लगे हुए थे क्योंकि वार्षिक परिक्ष्या नजदिक आ रही थी ऐसे में ही सुनिल ने मोहन की मदद करने का निश्य किया निश्य करना यानि तै करना तो ऐसी परिस्थिति में सुनिल ने क्या किया मोहन की मदद करने का निश्य किया जब वह मोहन के घर गया तो मोहन उसे देखकर हैरान ह हो गया कि तो मोहन क्या हो गया हैरान हो गया किसको देख्थकर तुनिल को कि उसे वह दिन याद आया जब उसने सुनिल की मदद करने से इंकर कर दिया था जब सुनिल नया किक्षा में आया था तो मोहन ने क्या किया था उसे मदद करने से इंकर कर दिया था तो मोहन को अब वो दिम यादाया कि उसे अपने वेवार पर बहुत पच्टावा हुआ है मोहन और सुनिल ने एक साथ बैटकर सारे विशय तैयार कर लिए तो क्या किया आब मोहन के घर सुनिल गया ना तो मोहन और सुनिल ने मिलकर क्या किया सभी विशय तयार कर दिये सुनिल मोहन के साथ पुरा दिन बिता था तो सुनिल क्या करता था मोहन के साथ पुरा दिन बिता था और दिरे दिरे मोहन बिलकुल ठीक हो गया तो दिरे दिरे क्या हुआ मोहन ठीक हो गया उसके सबी पेपर अच्छे हो गये परिक्षा परिनाम गोशित हुआ, परिनाम यानी नतीजा, तो परिक्षा के परिनाम की गोशना हुई, जिसे देखका सब भी अश्चार्य चक्कित हो गए, सुनिल और मोहन दोनों के अंक एक जैसे ही थे, किसके अंक एक जैसे थे, तो सुनिल और मोहन के, दोनों ही प्रथम आये थे, तो दोनों का नंबर प्रथम ही आया हुआ था, तो मोहन ने सुनिल का धन्यवाद किया, तो क्या किया, मोहन ने सुनिल का धन्यवाद किया, उसने सुनिल से माफि मांगी, उसे यह ऐसा हो गया था कि सभी की सहायता करनी चाहिए, यानी सहायता यानी सभी की मदद करनी चाहिए, सची कहा गया है किसी की भी मदद करने से आपको नुक्षान नहीं होता आपके तो फाइदा ही होता है तो अब मोहन को पता चल गया न कि सब की मदद करनी चाहिए मदद करने से नुक्षान नहीं बलकि क्या होता है फाइदा तो आपको भी क्या करना चाहिए दूसरे लोगों की मदद करनी चाहिए हमें कैसा बनना चाहिए सुनिल की तरह बनना चाहिए मोहन के गंदे व्यवार को बुल कर भी सुनिल ने मोहन की मदद की तो हमें सुनिल जैसा बनना चाहिए उसके बाद है अभ्यास के लिए उसमें पहला है शुरूत एवा उच्चारण अभ्यास तो ये शब्द है आपको अपनी नॉट्बुक में वैसे के वैसे ही लिख देने है उसके बाद है प्रश्ण नम्मर टू कम से कम शब्दों में उत्तर दीजिए उसमें पहला मोहन कैसा लड़का था तो मोहन बहुत होश्यार और अमीरगर का लड़का था दूसरा एक दिन अध्यापी का किसे लेकर कक्षा में आई तो एक दिन अध्यापी का एक नए छात्र सुनिल को लेकर कक्षा में आई थड़, मोहन ने क्या करने से मना कर दिया तो मोहन ने सुनिल को कक्षा में हुआ कार्य बताने से मना कर दिया तोथा, सबी को क्या उम्मीद थी तो हमेशा की तरह मोहन ही कक्षा में प्रथम आएगा ऐसी उम्मीर थी परिक्षा के कुछ दिन पहले क्या हुआ तो परिक्षा के कुछ दिन पहले मोहन बीमार पढ़ गया उसके बाद है सही विकल्प चुन कर सही का निशान लगाईए उसमें पहला कौन परिक्षा की तयारी में लगे थे बच्चे, माता-पिता, अडोशी-पडोशी या शिक्ष्य तो कौन लगे हुए थे बच्चे तो उसके सामने राइट का निशान बनाना है कौन सी परिक्षा नस्दिक आ रही थी मासिक, वार्षिक, अद्वार्षिक के तीमाही तो वार्षिक उसके बाद है परिक्षा के समय कौन मिमार पड़ गया सुनिल, मोहन, सोहन के अनिल तो मोहन, सदा मित्र की मदद करो इस पाट की सीख है तो मदद करो, जगडा करो, जीद करो के परिशान करो तो मदद करो उसके बाद है दिये गए शब्दों से रिक्तिस्थान बरिये यानि जो यह आप पे शब्द दिये ना उससे हमको रिक्तिस्थान फिलप करने है तो मोहन बहुत खाली जग्या लड़का था तो इसमें क्या आएगा? होश्यार मोहन को अपनी अमीरी पर खाली जग्या था तो क्या था? गमन सुनिल का व्यावार खाली जग्या था तो सुनिल का व्यावार कैसा था? अच्छा सुनिल ने सभी छात्रों को अपना खाली जग्या बना लिया तो क्या बना लिया? सॉरी, इसमें मित्रा आएगा ये वाली ब्लेंग को हम फिर से देखते हैं सुनिल ने सभी चात्रों को अपना खाली जग्या बना लिया तो क्या बना लिया? मित्र सब बच्चे सुनिल की खाली जग्या करते थे तो मदद सुनिल ने बीमार खाली जग्या की मदद की तो मोहन की दोनों बच्चे परिक्षा में खाली जग्या आए तो क्या आए प्रथम उसके बाद प्रश्ण नमर त्री निमन लिखित प्रश्णों के उत्तर लिखे उसमें पहला है मोहन को अपने उपर गमन क्यों था तो मोहन बहुत होश्यार और अमिर गर का लड़का था इसलिए उसे अपने उपर बहुत अधिक गमन था दूसरा सुनिल की मदद किस ने की तो सुनिल की मदद कक्ष्याम के चात्रों ने की तिसरा बिमार पढ़ने पर मोहन की मदद किस ने और कैसे की तो बिमार पढ़ने पर मोहन की मदद सुनिल ने उसके घर जाकर की उसने उसके साथ मिलकर सभी विशयों की तयारी करवाई परिक्षा परिणाम निकलने पर सब अश्यर्य चकित क्यों रह गये तो परिक्ष्या परिणाम गोशित होने पर सभी अश्यार्य चकित हो गए क्योंकि सुनिल और मोहन दोनों के अंक एक जेसे ही थे और दोनों ही प्रथम आये थे उसके बाद चौथा प्रश्ण नम्मर फोर निम्न लिखित प्रश्णों के उत्तर विस्तार पुर्वक लिखिए मोहन का रदय परिवर्तन कैसे हुआ तो मोहन के बीमार होने पर सुनिल उसकी पढ़ाई में मदद करता है उसके इसी अच्छे विवार के कारण अपनी गलती का आयसाज उसे होता है उसे वह दिन याद आया जब उसने सुनिल की मदद करने से इंकार कर दिया था उसे अपने विवार पर पच्चतावा हुआ और उसने सुनिल का दन्यवाद किया उसने सुनिल से माफि मांगी उसे वह अशास हो गया कि सभी की सहायता करनी चाहिए तो आपको यह सारे क्वेस्चन और अभ्यास के लिए जो दिया है वह अपनी नॉट्वोक में एच डबल्यू में लिख देना है वन टाइम थैंक यू झाल झाल झाल